कृपया आप इसे मेरे साथ दोहराएं। भारतीय संविधान की उद्देशिका को भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है। bharat ka samvidhan, constitution of India. उद्देशिका, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण संप्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को एतद इस संविधान को अंगीकृत अधिनियम और आत्मसमर्पित करते हैं। यह संविधान जो है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को बनकर तैयार हो गया था। इसे बनने में दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन का समय लगा था, ठीक ना, आप सभी को मालूम ही होगा। और भारतीय संविधान दुनिया की सबसे बड़ी लिखित संविधान है। छब्बीस इसके बाद यह संविधान हुआ, इसमें उद्देशिका में कुछ फेर बदल किए गए, यानी कि संशोधन किए गए। संविधान बयालीसवां संशोधन, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर की धारा दो द्वारा प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक लोकतंत्रात्मक गणराज्य ये शब्द जोड़ा गया, के स्थान पर प्रतिस्थापित जोड़ा गया। क्या जोड़ा गया? प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य के स्थान पर प्रतिस्थापित जोड़ा गया, ठीक ना, के स्थान पर प्रतिस्थापित किया गया, यहाँ पे जोड़ा गया ये वाला। संविधान दो नंबर क्या है, संविधान का बयालीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर की धारा दो द्वारा थ्री एक एक उन्नीस सौ सतहत्तर से, यानी कि तीन एक एक उन्नीस सौ सतहत्तर से राष्ट्र की एकता के स्थान पर प्रतिस्थापित किया गया। ठीक, दो चीज़ें आप विशेष रूप से ध्यान रखिएगा इस संविधान के बारे में। भारतीय संविधान का पिता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को कहा जाता है, आपको मालूम ही होगा, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर। चलिए आपको एक मैं यहाँ पे टास्क दे रहा हूँ, ये बताइएगा कि भीमराव अंबेडकर किस राज्य के थे।
तो बाय, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। संविधान के उद्देश्य का फिर से बता दिया, और संविधान की उद्देशिका को संविधान का आत्मा कहा जाता है। ठीक, संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? भारतीय संविधान की उद्देशिका को।